साउथ फ़िल्म इंडस्ट्री से निकली कुछ अद्भुत पैन इंडिया फ़िल्मों ने ऐसा चमत्कार कर दिखाया कि सारी रीजनल फ़िल्म इंडस्ट्रीज़ को Hindi मार्केट की वैल्यू समझ आ गई। यानी यहाँ पैसा कमाने का कितना स्कोप है ये दिखने लगा। जब Hindi मार्केट से रीजनल फिल्म्स 500 करोड़, हज़ार करोड़ तक कमाई करने लगी थी। अब पैन इंडिया की चपेट में एक और फ़िल्म इंडस्ट्री आ चुकी है जो देश की सबसे पुरानी फ़िल्म इंडस्ट्री भी कहलाती है, यानी बंगाली फ़िल्म इंडस्ट्री जो Bollywood से भी पुरानी है। इस फ़िल्म इंडस्ट्री से एक फ़िल्म पैन इंडिया लेवल पर रिलीज़ के लिए तैयार है, जिसका नाम है चंगीज। और इसी के टीजर पर बात करने के साथ साथ पैन इंडियन फ़िल्मों पर भी चर्चा करेंगे। Welcome to Palat tera dhyan kidhar hai. पैन का फुल फॉर्म होता है प्रेजेंस अक्रॉस नेशन, यानी जिस फ़िल्म की प्रेजेंस उपस्थिति पूरे देश में होती है। सीधे शब्दों में कहें तो जिस फ़िल्म को देश के मैक्सिमम राज्यों में लोग देख सके और देखेंगे तभी जब वो उनकी लैंग्वेज में डब्ड होगी। देखा जाए तो पैन इंडिया फ़िल्म का इतिहास बहुत पुराना है। हालाँकि सही तौर पर तो ये बता पाना मुश्किल है कि पहली पैन इंडिया फ़िल्म कौन सी थी, क्योंकि पैन इंडिया के मायने अलग-अलग जानकारों के हिसाब से अलग-अलग रही है। लेकिन टाइम्स ऑफ इंडिया के रिसर्च के अनुसार पहली pan India film Kannada film industry से थी, जो कि 1959 में रिलीज हुई थी, जिसका नाम था महिषासुर मर्दिनी। इस फ़िल्म को सात लैंग्वेजेस में डब करके रिलीज किया गया था और अभी पिछले कुछ सालों तक भी ऐसा नहीं हुआ कि किसी फ़िल्म को सात लैंग्वेजेस में डब करके रिलीज किया गया हो। मैक्सिमम चार भाषाओं में ही पैन इंडिया फ़िल्म को रिलीज किया जाता है। पैन इंडिया वर्ल्ड को लेकर भी अक्सर एक्टर्स नाराजगी जाहिर कर चुके हैं। जूनियर एनटीआर ने कहा था कि पैन इंडिया नहीं कहा जाना चाहिए, बल्कि सिर्फ फिल्म्स कहा जाना चाहिए। बट जब हम इस तरह के सब्जेक्ट पर डिस्कस करते हैं तो ईजिली समझने के लिए पैन इंडिया का यूज हम यहां करेंगे और I guess pan India कहे जाने में कोई बुराई नहीं है। एक फिल्म यदि रीजनल लैंग्वेज में बन रही है, फॉर एग्जाम्पल तमिल में बन रही हो, तो अगर उसे पैन इंडिया फ़िल्म नहीं कहेंगे तो कैसे पता चलेगा कि दूसरी अन्य भाषाओं में भी ये फ़िल्म डब होकर रिलीज होगी। इसे तमिल फ़िल्म या इंडियन फ़िल्म कहेंगे तो ये क्लियर नहीं होगा कि फ़िल्म अपनी भाषा में रिलीज हो रही है या अन्य भाषाओं में भी। 2015 में जब बाहुबली फ़िल्म रिलीज हुई थी तो एक्चुअली में पैन इंडिया सक्सेस का मजा फ़िल्म इंडस्ट्रीज ने चखा था। इससे पहले इक्का दुक्का ही ऐसी फिल्में थी जिन्होंने Hindi डब्ड में बॉक्स ऑफिस पर कमाई की थी, जिनमें एथिरन जैसी कुछ फिल्में शामिल थी। बल्कि जितनी अच्छी फिल्में Hindi डब्ड में लोगों ने पसंद की वो टीवी पर डब होकर आई थी, वो चाहे हिंदुस्तानी फिल्म हो, चाची 420 हो, अपरिचित हो या फिर इंदिरा द टाइगर हो। और पहले अगर Hindi डब्ड फिल्म थिएटर में रिलीज होती भी थी तो वो ओरिजिनल के रिलीज के कुछ समय बाद होती थी। इंडिया का Hindi मार्केट इतना बड़ा हो चुका है कि इंडिया तो इंडिया, पिछले दिनों नेपाली फिल्म प्रेम गीत थ्री को भी Hindi डब्ड वर्जन में ओरिजिनल लैंग्वेज के साथ रिलीज किया गया था। खैर, अब इसी कड़ी में पहली बार Bengali film pan India release होने वाली है, जिसका नाम है चंगीज, जिसके लीड रोल्स में है Jeet gangualy, सुष्मिता चैटर्जी, शतफ और रोहित रॉय। अब धीरे धीरे हर regional industry pan India film की तरफ बढ़ रही है ताकि उन्हें मुनाफे के ज्यादा ऑप्शंस मिल सके। हालाँकि भोजपुरी फ़िल्म इंडस्ट्री अभी इससे कोसों दूर है, क्योंकि अब कंटेंट भी तो ऐसा होना जो पूरे देश को पसंद आ सके।
अभी यहाँ फेक गन्स, फालतू लुक्स और रिमोट वाले लहंगे ही चल रहे हैं। चंगेज का टीजर Hindi में भी रिलीज हुआ है, जहां जीत का लुक देखकर लग रहा है जैसे फिल्म अगेन 1980 में केंद्रित है। वहीं फिल्म में ढेर सारा एक्शन, मारकाट और एक अंडरडॉग के अंडरवर्ल्ड में नाम कमाने की कहानी दिख रही है। केजीएफ फिल्म में यश ने यही किया था, सड़क से उठकर क्राइम की दुनिया के सबसे ऊंचे सिंहासन पर जा बैठा था। पुष्पा फिल्म में अल्लू अर्जुन ने भी यही किया था, गरीब मजदूर से अपनी ही लाइन में सबसे ऊंचे पद पर जा बैठने की क्राइम स्टोरी को दिखाया गया था। फिर कन्नड़ा फिल्म कब्जा, जो अगेन एक पैन इंडिया फिल्म थी, उसमें भी एक आम से खास क्रिमिनल बनने की कहानी थी। और अब बंगाली फिल्म इंडस्ट्री से चंगेज फिल्म की भी ऑलमोस्ट यही कहानी फील हो रही है। केजीएफ, कब्जा, ट्रिपल आर और कांतारा, ये सारी पीरियड फिल्म थी और अब चंगेज भी एक पीरियड फिल्म है। टीजर में जीत एक डॉन के लुक में नजर आ रहे हैं, जहां मारकाट, पैसा, सट्टा, मनी लॉन्ड्रिंग जैसे सब कुछ देखने को मिल रहा है। गन चलाने वाले सीन केजीएफ के यश की याद दिलाता है। इवन जीत का सूट आदि पहनावा भी दिमाग केजीएफ पर ले जाता है। तो क्या यह समझा जाए कि ये फिल्म मेकर्स को क्राइम थ्रिलर फिल्म पर ज्यादा भरोसा है कि ये फिल्म पैन इंडिया अच्छा बिजनेस कर लेगी, या फिर अभी देखा देखी में ऐसी फिल्में बन रही हैं? तो ऐसा कुछ अलग इस टीजर में फील नहीं हो रहा है, लेकिन ये अच्छी बात है कि बंगाली फिल्म्स अब धीरे-धीरे कॉमर्शियल सिनेमा में अपना लेवल बढ़ा रही हैं। आर्ट फिल्म्स में तो खैर इनसे आगे कोई दूसरी फिल्म इंडस्ट्री नहीं है। टीजर में एक डायलॉग है चंगेज का, आजकल नहीं होता चंगेज का युग होता है, युग और उसके बाद जीत का हाई करना अग्निपथ की याद दिलाता है। आपको ऐसा लगा? खैर सच पूछिए तो टीजर में फिलहाल ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है जो बहुत एक्साइट करे as per comparison to Pushpa या फिर केजीएफ। हाँ, बंगाली फिल्म इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हो सकता है कि टीजर इंप्रेस कर रहा हो कुछ लोगों को। हालांकि मैंने भले बंगाली फिल्म ज्यादा नहीं देखी है, लेकिन ये पता है कि यहाँ अनेकों हटके फिल्में बन चुकी हैं, जैसे अमेजॉन ओभिजान या इवन गोलंदाज फिल्म भी काफी चर्चा में रही थी। बाकी तो ट्रेलर आने पर और अधिक चर्चा की जा सकेगी। Have a nice day.